दोस्तों, BJP की राजनीतिक चाल को समझना Congress के लिए मुश्किल बात हो चली है। BJP कब क्या राजनीतिक स्टंट करेगी, Congress को समझ में ही नहीं आ पाता है। Congress हल्ला गुल्ला करते ही रह जाती तो उधर BJP पलक झपकते ही मैदान मार ले जाती है। Congress बैठक करने में व्यस्त रह जाती है तो BJP Congress से कई कदम आगे निकलते हुए मैदान जीत कर बैठ जाती है। Congress की राजनीति पार्टी की उम्र की तरह ही पुरानी हो चली है, तो वहीं BJP का राजनीति करने का तरीका आधुनिकता के साथ ही सिद्धांतवादी भी है। राजस्थान में एक बार फिर से BJP ने चौंका दिया है। पहले राजस्थान जीतकर Congress को राजनीतिक वनवास पर भेजा और जिस एक सीट पर चुनाव स्थगित हो चुके थे वहां के BJP प्रत्याशी को पहले ही मंत्री पद की शपथ दिला दी और Congress को एक नए चक्रव्यूह में उलझा कर रख दिया। और अब Congress के पास छाती पीटने के अलावा कोई चारा नहीं बचा है। क्या है खबर, बताते हैं आपको। राजस्थान में सरकार के गठन के 27 दिन बाद शनिवार को Bhajanlal Sharma मंत्रिमंडल का विस्तार हुआ। प्रदेश में शनिवार को कुल 21 विधायकों और एक प्रत्याशी ने मंत्री पद की शपथ ली। साथ ही 12 विधायकों ने कैबिनेट मंत्री के रूप में शपथ ली। इस दौरान जो सबसे ज्यादा चर्चा में रहे हैं वो हैं श्री करणपुर विधानसभा से BJP प्रत्याशी सुरेंद्र पाल सिंह। दरअसल करणपुर विधानसभा सीट पर 5 जनवरी को चुनाव होना है, लेकिन चुनाव से पहले ही BJP के प्रत्याशी Surendra Pal Singh TT को भी मंत्री के रूप में शपथ दिलाई गई। BJP के इस कदम के बाद Congress ने सवाल उठाए हैं। साथ ही Congress ने दावा किया है कि देश में ये पहला मामला है। हालांकि राजस्थान प्रदेश Congress कमेटी के अध्यक्ष Govind Singh Dotasara ने BJP के इस कदम पर सवाल खड़े किए हैं। उन्होंने एक्स पर लिखा कि BJP का अहंकार सातवें आसमान पर है। BJP ने चुनाव आयोग को ठेंगा दिखाकर आदर्श आचार संहिता का उल्लंघन करते हुए श्री करणपुर से BJP प्रत्याशी श्री सुरेंद्र पाल टीटी को मंत्री पद की शपथ दिलाई है। देश में ये पहला मामला है जब चुनाव से पूर्व BJP ने अपने प्रत्याशी को मंत्री बनाया है। Congress इस मामले को चुनाव आयोग के संज्ञान में लाकर कार्रवाई की मांग करेगी। BJP भले ही मतदाताओं को प्रलोभन दे, लेकिन श्री करणपुर के सीट Congress पार्टी बड़े अंतर से जीतेगी। मालूम हो कि राजस्थान में 200 विधानसभा सीट में से 199 सीटों पर ही चुनाव हुए थे, क्योंकि श्री गंगानगर जिले की करणपुर सीट पर Congress के प्रत्याशी गुरमीत सिंह कुन्नर का निधन हो जाने के कारण यहां पर चुनाव टाल दिए गए थे। ऐसे में अब 5 जनवरी 2024 को करणपुर सीट पर उपचुनाव हो रहे हैं, जबकि 8 जनवरी को चुनाव परिणाम आएगा। इस सीट पर BJP ने सुरेंद्र पाल सिंह को उम्मीदवार बनाया है, लेकिन उससे पहले ही Surendra Pal Singh TT को BJP ने Bhajanlal Sharma सरकार में मंत्री बना दिया। राजस्थान Congress के पास अब गंवाने के लिए कुछ नहीं है और जिस एक सीट का बढ़ाने का मौका था Congress के पास, उसे भी Congress के हाथ से BJP ने छीन लिया है। Bureau report, OMH news.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।